अकाश के लिए राश्ट्रे टीम के लिए खेलने का सफ़र आसानी की रहा मोले रूप से बिहार के रहने वाले स्खिलारी ने अपने जीवन में संहर्ष के कई दौर देखे हैं कभी पिता भाई के निधन ने तोड़ा तो कभी आर्थिक तंगी के करन फिकेट छोड़ना पड अकाश दीव ने इंग्लेंड के खिलाव राची में टेस्ट्रिकेट में डेब्यू किया 27 साल के स्खिलारी में पास टेस्ट मैचों की सीरीज के चोथे मुकाबले में उतरते ही कमाल कर दिया उन्होंने इंग्लेंड की पहली पाड़ी में शुरुआती तिन विक्टित लेक अकाश के लिए राच्ट्रे टीम के लिए खेलने का सफर असान ही रहा मूले रूप से बिहार के रहने वाले स्खिलारी में अपने जीवन में संघर्ष के कई दौर देखी हैं बता दें कि अकाश के पिता उन्हें संकारी नौकरी करते बेखना चाहते थे उन्होंने कई परिक्षाएं भी दी लेकिन उनके मन में हमेशा प्रिकेट चल रहा था पढ़ाई में उतना मन नहीं लगता था वह प्रिकेट के लिए जादा समय निकालते थे अकाश ने समाचार एजेंसी पीपियाई से कहा था कि लोग बच्पन में उन्हें ताने सुनाते थे यहां तक कि दोस्तों के घर वाले भी उनकी बुड़ाई करते थे अपने बच्चों को उनसे दूर ढहने की सला देते थे भारती 30 गिनबाज ने बताया कि लोग यह कहते थे कि अकाश से दूर हो उसके संगत में रहकर पिगर जाओगे हाला कि अकाश अब किसी के आलोशना नहीं करते हैं अकाश के 2015 उनके जीवन का सबसे कठिन साल रहा उन्होंने 6 महने के अंदर अपने पिता और भाई दोनों को हो दिया था पिता का निध्वन स्ट्रॉक के कारण हुआ था वहीं दो महने बाद उनकी भाई में भी दुनिया छोड़ दी अकाश के घर में पैसे नहीं थे उन्हें अपनी मा की देखभाल करनी थी इस करण उन्होंने क्रिकेट को तीन साल के लिए छोड़ दिया था बाद उसने उन्हें बुरे समय से काफी मदद दी है दुरगापूर में उन्हें क्लब क्रिकेट में खेलने का मौगा मिला चैनजए गेंदी क्रिकेट से उनकी कमाइई हो जाती थी दूरगापूर में चाचा ने भी की है उन्होंने अकाश को मुश्किलों से बाहर निकाला और क्रिकेट पर ध्यान देने के लिए प्रेरिद किया अकाश ने 2019 में बंगाल के लिए पहला प्रथम श्रेनी मैच खेला और उसी साल लिस्ट ए और टी-ट्वेंटी फॉर्मेट में भी डेव्यों का मौका मिला अंतर फॉर्टीवन टी-ट्वेंटी उन्होंने फॉर्टी एक जट्टे हैं अकाश आई फिल में वरात कोली की टीम डॉयल चैनल्स बैंगलोर के लिए खेलते हैं उन्होंने चीम के लिए साथ मैचों में शे विकेट लिये हैं तो आपकी इस वीडियो में क्या राय है अपनी रा आम गाडिके लिए देख्ते रिए स्पोर्ट्स पैट